Hello guys, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे डेली डोज सेशन में इंपॉर्टेंट BOOKS AND AUTHORS. तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। देखिए गाइस, ब्लू बुक यूज होती है official report of the British government, green book official publication of Italy and Iran, grey book Belgium and Japanese government, and orange book Netherland, white book Germany, China, Portugal और येलो बुक ऑफिशियली बुक है फ्रांस की। अब आपको ये बताना है कि हमारे इंडिया की ऑफिशियल बुक कौन सी है, ठीक है गाइस, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अच्छा, आईबी का पेपर हुआ है रिसेंटली और टिपिकल आया है जीके एंड जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए गाइस, टिपिकल नहीं है, जस्ट आपको एक स्मार्ट अप्रोच के साथ चलना है। अब ये अप्रोच क्या है ये मैं आने वाले दिनों में आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा एक स्ट्रेटेजी वीडियो में, क्योंकि epfo का एग्जाम आना है। हालांकि epfo की एक स्ट्रेटेजी वीडियो मैंने बताया हुआ है कि आपको किस तरह से करना है, लेकिन हम जीके एंड जीएस को अच्छे से एक्सप्लोर करेंगे। और सीजीएल का आपका एग्जाम होना है तो वहाँ देखेंगे कि आप, अ, जीके और जीएस को किस तरह से अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। सीजीएल में भी डिसाइडिंग फैक्टर है आपका, प्रीलिम्स में 50 नंबर की आती है जीके और ये कहीं ना कहीं डिसाइडिंग फैक्टर होता है। और आज रिजल्ट भी आया है सर, अ, सीजीएल का, तो अगर आपका क्लियर हुआ है तो आपको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन। अगर अनफॉर्चुनेटली आपका इस साल रह गया तो कोई बात नहीं, आप अपनी वीकनेस पे वर्क कीजिए। इंग्लिश है, मैथ है, जीके है, जहाँ पर भी आपको लगता है कि ये मेरा वीक सेक्शन है उस पर वर्क कीजिए और डेफिनेटली आप इस साल कोई भी एग्जाम जो आपने फिल किया होगा, सीजीएल भी और जो भी आप एग्जाम के पेपर की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप वो क्रैक कर पाएंगे। जस्ट देखिए कि आपका वीक पॉइंट कहाँ पर है, ठीक है गाइस। तो चलिए बुक्स हम देखेंगे आज। ये मैंने आपको कुछ ऑफिशियल रिपोर्ट्स बताई हैं जो हमें डिफरेंट डिफरेंट नेशन की देखने को मिलती हैं, ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, ठीक है गाइस। अब, अ, फर्स्ट बुक है I am not मसीहा, ये ऑटोबायोग्राफी है सोनू सूद की। सोनू सूद ने बहुत अच्छे से वर्क किया था लॉकडाउन ड्यूरेशन में। और उसके बाद, अ, नेक्स्ट है एन ऑटोबायोग्राफी पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, हमारे देश के फर्स्ट पीएम और सबसे लॉन्गेस्ट टेन्योर इन्हीं का ही था एज अ प्राइम मिनिस्टर। अच्छा, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा फर्स्ट थ्री, अ, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का तो मैंने आपको बता दिया कि सबसे लॉन्गेस्ट टेन्योर इनका था, सेकंड नंबर पे कौन से प्राइम मिनिस्टर का था और थर्ड नंबर पर कौन से प्राइम मिनिस्टर का है, ठीक है गाइस। और जवाहरलाल नेहरू जी की और भी बहुत सारी बुक्स हैं, मैं आपको बता देता हूँ। Discovery of India one of the important, and साथ साथ आपने याद रखनी है ग्लिम्स ऑफ वर्ल्ड history. उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं अ शॉट एट history, ये बुक लिखी है अभिनव बिंद्रा, स्पोर्टमैन, अ, स्पोर्ट्समैन है। उसके बाद, अ, आत्मकथा, अच्छा ये बुक थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, यहाँ पर कंफ्यूजिंग क्या आता है, अब आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी है, राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगर यही बुक आपको मलयालम में पूछी जाए, आत्मकथा मलयालम में किसने लिखी है, तो आपको याद रखना है अना चांदी। शायद मैं यहाँ पे प्रोनाउंस गलत कर रहा हूँ तो एक बार आप गूगल कर लेना, ठीक है, इनका नाम। और बाबरनामा ये बुक किसने लिखी है ये मैंने आपको history में बताई है। अगर आप history करना चाहते हैं, अभी मैं मॉडर्न history कवर कर रहा हूँ, epfo की प्लेलिस्ट में जाइए और देखिए अच्छे से। और अगर आप जस्ट एक ओवरव्यू लेना चाहते हैं history का, उसके लिए अलग आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी इसी चैनल पर। तो बाबरनामा लिखी है बाबर ने, ऑटोबायोग्राफी है बाबर की। अब देखिए बाबर की ये बुक को कन्वर्ट करा था अब्दुल रहीम ने। अब अब्दुल रहीम कौन था? ये बैरम खान का बेटा था। अब बैरम खान कौन था? हुमायूं का सेनापति था। बाकी आप डिटेल में देख देख सकते हैं, epfo में भी मैंने डिस्कस किया मुगल एम्पायर को। और यहाँ पर जो बाबरनामा अब्दुल रहीम ने कन्वर्ट करी थी खाने खाना। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि बाबरनामा या जिस भी बुक के पीछे नामा लिखा होता है वो कौन सी लैंग्वेज में है, और जहाँ पर साउंड आपको इस तरह से देखने को मिलती है खाने खाना या फिर आईने अकबरी, तो ये कौन सी लैंग्वेज में होती है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आप बस ये दोनों बुक का नाम बता दीजिए, मतलब बता दीजिए ये दो बुक कौन सी लैंग्वेज में है, मैं समझ जाऊंगा, ठीक है गाइस। बाबरनामा कौन सी लैंग्वेज में और खाने खाना कौन सी लैंग्वेज में, ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, ठीक है। रेलवे में आते हैं ऐसे क्वेश्चन, SSC में आते हैं। उसके बाद कॉरेज एंड कन्विक्शन ये बुक लिखी है जनरल विजय कुमार सिंह ने। उसके बाद my country my life Lal Krishna Advani ji. अच्छा, लाल कृष्ण अडवाणी जी की आपने एक बुक और याद रखनी है यहाँ पर, a prisoner a prisoner scrap book. My times and autobiography ये बुक लिखी है जे बी कृपलानी ने। One life is not enough Natwar Natwar Singh. Playing it my way Sachin Tendulkar. Straight from the heart Kapil Dev. Tuzk e Jahangiri, Jahangir की ऑटोबायोग्राफी है ये। और जहांगीर जो अकेले मुग़ल राजा थे जिनका टॉम इंडिया में नहीं है, ठीक है। चलिए ये मैंने आपको बता दिया कि अकेले ये मुग़ल के राजा हैं जिनका टॉम इंडिया में नहीं है। आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कहाँ पर है। अगर आपने मुगल्स की वीडियो देखी है मेरी तो डेफिनेटली आप इसका आंसर बहुत ही ईजिली कर पाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट है the test of my life, Yuvraj Singh, ये भी क्रिकेटर हैं, जैसे सचिन तेंदुलकर हमने देखा, कपिल देव देखा। और ये बुक आपको पढ़नी भी चाहिए, काफ़ी इंस्पिरेशनल बुक है ये। उसके बाद the story of my experiment with truth, ये लिखी है हमारे देश के राष्ट्रपिता मोहनदास करमचंद गांधी जी ने, ठीक है। अच्छा, गांधी जी की और भी बहुत सारी बुक्स हैं, आपको याद रखनी चाहिए। अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ जो आपको याद रखनी है। Conquest of self, ये याद रखना आप, ये भी बुक पूछी जाती है। उसके बाद the race of my life, Milkha Singh. अच्छा, मिल्खा सिंह को एक टाइटल दिया हुआ है, अगर आपने इनकी मूवी भी आई थी है ना, और उसमें फरहान अख्तर ने मिल्खा सिंह का करेक्टर किया था। आपको बताना है कि इनको क्या बेसिकली टाइटल दिया हुआ है। चलिए मैं ही बता देता हूँ, फ्लाइंग सिख। आपने मुझे बताना है कपिल देव को क्या टाइटल दिया हुआ है, और ये हरियाणा के जो पेपर होते हैं उसमें पूछा जाता है, बहुत ही फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन पूछा जाता है कि कपिल देव कपिल देव को कौन सा टाइटल दिया हुआ है। चलिए उसके बाद why I am atheist, Bhagat Singh, wings of fire, APJ Abdul Kalam. APJ Abdul Kalam ji की जितनी भी बुक्स हैं आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, सारी बुक्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। विंग्स ऑफ फायर बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, ये बहुत ही फ्रिक्वेंटली पूछी जाती है, इसलिए मैंने यहाँ पर इसी बुक को बताया। A bend in the river, sir V S Naipaul, इनकी बहुत सारी बुक्स हैं और ये बुक भी पूछी जाती है और सारी बुक्स इनकी इंपॉर्टेंट है। अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर उठाएं, मैं आपको बता देता हूँ, a house of mister Biswas, ये बुक बहुत फ्रिक्वेंटली पूछी जाती है। उसके बाद हाफ ए साइकिल नहीं sorry half a life, an era of darkness, an era of darkness तो किसी और के, एन एरिया ऑफ डार्कनेस, चलिए समटाइम्स कंफ्यूज हो जाते हैं। उसके बाद आपको याद रखनी है India a million mutinies now, ये बुक भी इन्हीं के द्वारा लिखी है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, India a million mutinies now. तो ये वी एस नायपॉल की बुक्स हैं, आपको याद रखनी है। उसके बाद a brief history of time, Stephen Hawkins. अच्छा, इनकी एक बुक याद रखना जो अभी रिसेंटली पेपर में पूछी गई थी, black holes and baby universe. Akbarnama Abul Fazl ने लिखी थी, ठीक है, यहाँ पर अब्दुल लिख लेना, अब्दुल फैजल। अच्छा, अब्दुल फैजल ने अकबर की एक और बुक लिखी थी, आईने अकबरी। तो दो बुक्स लिखी गई थी अब्दुल फैजल के द्वारा। और अकबर के नाइन जेम्स होते थे, नवरत्न, जैसे विक्रमादित्य के होते थे एंशियंट history में, ऐसी अकबर के होते थे। तो ये नाइन जेम्स में से एक थे। अब्दुल रहीम भी नाइन जेम्स में से एक थे, जो अभी हमने रिसेंटली पढ़ा उनके बारे में। खाने खाना कन्वर्ट करी थी उन्होंने बाबरनामा, है ना, बाबरनामा को कन्वर्ट किया था खाने खाना में। आनंद मठ, ये बुक लिखी है बंकिम चंद्र चटर्जी ने। उसके बाद Arthashastra, one of the most important book ancient history के पॉइंट ऑफ व्यू से। कौटिल्य, कौटिल्य के तीन नाम है, आपको याद रखना चाहिए इनको, चाणक्य एंड विष्णुगुप्त और एक तो यहाँ लिखा हुआ है कौटिल्य। अच्छा, अर्थशास्त्र जब आई थी तो इसी ही इसी टेन्योर में, चंद्रगुप्त मौर्य के टेन्योर में एक बुक बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, इंडिका। हालांकि ये बुक कौटिल्य ने नहीं लिखी थी, ये लिखी थी मेगास्थनीसिस ने। अब मेगास्थनीसिस कौन है इतना ज़्यादा हम डिटेल में नहीं जाएंगे, जस्ट ये समझ लेना कि जो ग्रीक लोग आए थे उनकी तरफ से ब्रांड सॉरी ब्रांड एम्बेसडर नहीं, एम्बेसडर बनाकर भेजा गया था मौर्यन एम्पायर में, ठीक है। ब्रांड एम्बेसडर तो किसी प्रोडक्ट का होता है, एम्बेसडर राजदूत बनाकर भेजा गया था। चलिए उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं autobiography of the of an unknown Indian, Nirad C Chaudhuri, Bharat Bharati, Maithili Sharan Gupta, business at the rate the speed of thought, Bill Gates. उसके बाद चंडालिका, रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर जी की बहुत सारी बुक्स पूछी जाती हैं, मैं आपको बता देता हूँ। एक तो Chandalika one of the most important है, उसके साथ साथ आपको याद रखनी है हंग्री स्टोन्स एंड गीतांजलि, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद चित्रा, एक बुक है गार्डनर, एंड लास्ट में क्रेसेंट मून। तो ये सभी बुक्स आपको याद रखनी है रविंद्रनाथ टैगोर जी की। चलिए उसके बाद circle of reason, Amitav Ghosh. Amitav Ghosh की भी बहुत सारी बुक्स हैं, एक आप याद रख सकते हैं सर्कल ऑफ रीजन से ही, फर्स्ट सर्कल, सेम सा ही नाम है तो इजी होगा याद करना, वैसे यही पूछी जाती है ज़्यादातर। उसके बाद comedy of errors, William Shakespeare, इनकी बहुत सारी बुक्स हैं। चलिए बस आपने यही याद रखनी है, कॉमेडी ऑफ एरर्स। उसके बाद communist manifesto, Karl Marx and Friedrich Engels. अब ये जो कार्ल मार्क्स हैं इनकी एक बुक है दास कैपिटल, ये बहुत ज़्यादा पूछी जाती है। अगर आपने इकोनॉमी का सब्जेक्ट पढ़ा होगा तो डेफिनेटली आप कार्ल मार्क्स थ्योरी आपने पढ़ी होगी, और एक नेम आपने एडम स्मिथ भी पढ़ा होगा यहाँ पर। चलिए आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कार्ल मार्क्स ने कौन सी थ्योरी दी थी, एडम स्मिथ ने कौन सी थ्योरी दी थी, एक थे जॉन एम कीन्स, इन्होंने कौन सी थ्योरी दी थी, ठीक है। ये तीनों पर्सन ने कौन कौन सी थ्योरी दी थी। और इकोनॉमिक्स की तीन ही थ्योरी पढ़ते हैं हम, एक फ्री इकोनॉमी, मिक्स्ड इकोनॉमी और एक कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, ठीक है। तो आप मुझे बताइएगा इन तीनों ने कौन कौन सी आ, मतलब कौन सी थ्योरी इन तीनों ने दी थी स्पेसिफिक, आप यहाँ पर मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। Essay on Gita, Shri Aurobindo Ghosh.
Ethics for the new millennium the Dalai Lama, food nutrition and poverty in India V K R V Rao, gathering storm Winston Churchill, ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थी विंस्टन चर्चिल। उसके बाद golden threshold Sarojini Naidu, next Harry Potter and the goblet of fire, ये आपको पता ही होगा, जे के रॉवलिंग बहुत ही फेमस ऑथर हैं। उसके बाद I follow the Mahatma K M Munshi, if I am assassinate J A Bhutto, long walk to freedom Nelson Mandela, Mahatma Gandhi and his apostles Ved Mehta, Mahatma Gandhi. देखिए महात्मा गांधी ये बुक हमें लगता है कि महात्मा गांधी की ऑटोबायोग्राफी होगी, नहीं, महात्मा गांधी नेम जो है बुक का ये लिखी है रोमन रोलैंड ने। Mankind and mother earth Arnold Toynbee, man are from Mars women are from Venus, ये बुक लिखी है जॉन ग्रे ने। तो ये सभी की सभी बुक आपने याद रखनी है। एक विलियम शेक्सपियर की बहुत सारी बुक है, मैं आपको जैसे बता देता हूँ, हैमलेट, बाकी आप सर्च कर सकते हैं। देखिए जो बुक्स मैं आपको करवा रहा हूँ सिर्फ आपको उतनी ही करनी है, ज़्यादा बुक्स नहीं करनी, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। अब हम अगर ईयर की करंट अफेयर की देखें तो टू हंड्रेड प्लस बुक्स हो जाती हैं, ठीक है। हमें जस्ट करनी ही वन फिफ्टी के नियर अबाउट है फोर सेशंस में, और ये बुक्स इतनी इंपॉर्टेंट है, आपको सभी एग्जाम्स में इन्हीं से ही क्वेश्चन देखने को मिलेगा। Thank you so much guys. PDF मिलेगी आपको हमारे Telegram Channel पर, और Telegram Channel पर पीडीएफ डाउनलोड करने से पहले हमारा चैनल ज्वाइन जरूर कीजिए। और जो भी स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं, आपके फ्रेंड्स लाइक एज आईबी अभी हुआ है, epfo, CGL, बैंक और जो बेसिकली गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके साथ ये वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। Thank you so much.